fixed deposit का हिंदी अर्थ होता है सावधि जमा। जैसे कि नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि fixed deposit यानी कि एक निश्चित समय के लिए आपका पैसा फिक्स हो जाएगा। अब fd के तहत जो जमा पैसा होता है उसमें एक निश्चित समय के लिए आपको छोड़ना होता है, जिस पर आपको बैंक ब्याज देती है। दरअसल fd का जो मकसद होता है वो किसी विशेष परिस्थिति में निपटने के लिए आपको बचत करना होता है। हालांकि तय समय से पहले अगर आप fd से पैसा निकालते हैं तो बैंक आपसे जुर्माना भी वसूल सकती है। fd में आप सात दिन से दस साल तक की अवधि के लिए पैसे जमा कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि fd से क्या-क्या लाभ होने वाले हैं। आखिर आखिरकार हम अगर fd करवाएं तो क्यों करवाएं? तो सबसे पहले अगर लाभ की बात करें तो fd का सबसे बड़ा फ़ायदा इसमें गारंटी के साथ साथ आपको रिटर्न भी मिलता है। इसमें निवेश करने से पहले आपको इस बात की बहुत जानकारी दे दी जाती है कि आपको जो मैच्योरिटी पर है वो आपको कितना पैसा मिलेगा। इस पर जो मार्केट का उतार चढ़ाव है इससे कोई भी इस पर फर्क नहीं पड़ता है। इसका जो ब्याज दर होता है वो अन्य जो आप अकाउंट खुलवाते हैं उसके अपेक्षा अधिक होता है। fd में अगर आप पाँच वर्ष के लिए पैसा जमा करते हैं तो निवेशक को जो है इनकम टैक्स से जो छूट होता है वो मिलने के साथ साथ इसमें जो जमा मूलधन है उस पर भी कोई जो ब्याज मिलता है उस पर भी कोई टैक्स नहीं लगता है। निवेशक को तत्काल अगर धन की आवश्यकता पड़ती है तो बैंक जो है वो अपने fd अकाउंट से ऋण ले सकता है और अपनी सहूलियत के मुताबिक धन का वापसी भी कर सकता है। अब fd पर जो टैक्स कटौती का नियम है चार प्रतिशत का, वो क्या है उसके बारे में बात करते हैं। यानी कि fd पर जो टैक्स कटौती का नियम है वो क्या है। इनकम टैक्स स्लैब के आधार पर जीरो से तीस फीसदी तक कटौती करता है। यदि आप fd में एक वर्ष में दस हज़ार से ज़्यादा रुपये का आपका अधिक ब्याज प्राप्त होता है तो आपको fd पर दस प्रतिशत का टैक्स स्लैब के अनुसार आपको भुगतान करना पड़ेगा। अगर आप किसी इनकम टैक्स के स्लैब में नहीं आते हैं तो आपको फिफ्टीन ए फॉर्म आता है, वो फॉर्म आपको जमा जमा करना पड़ेगा। अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो फिफ्टीन एच का फॉर्म आपको जमा करना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि fd अकाउंट खोलने के लिए कौन कौन से आवश्यक दस्तावेज लगेंगे, यानी कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे। तो पहचान प्रमाण पत्र, आपको पहचान के लिए कोई एक प्रमाण पत्र लगेगा जिसमें कि aadhar card, पैन कार्ड आप कुछ भी लगवा सकते हैं। उसके बाद निवास प्रमाण पत्र लगेगा यानी कि आवासीय। उसके बाद पैन कार्ड लगेगा, पासपोर्ट साइज का फ़ोटो लगेगा, fd जो फॉर्म होता है वो लगेगा। अब आप जितना पैसा जमा करना चाहते हैं वो उसका एक चेक लगेगा। फिर बात करते हैं कि fd अकाउंट को आप खोलेंगे कैसे। तो देखिए, fd अकाउंट ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से खुलता है। अगर आप ऑफलाइन खुलवाना चाहते हैं तो नज़दीकी बैंक या पोस्ट ऑफिस में जाएंगे और वहां आप fd अकाउंट खोल लेंगे। अगर ऑनलाइन की बात करेंगे तो आप ऑनलाइन अगर नेट बैंकिंग यूज करते हैं तो आप घर बैठे खुद से ही fd अकाउंट खोल सकते हैं। तो इस तरह से fd अकाउंट के लाभ, fd अकाउंट क्या है और fd अकाउंट को कैसे खोलेंगे, इस सब के बारे में मैंने आपको विस्तार से बताया। आशा करूंगा ये वीडियो पसंद आया हो। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिए। धन्यवाद।